Chapter 5 determinants exercise 5.3 का टॉपिक है area of a triangle. Area of a triangle क्या होता है? देखो हमारे पास एक ट्रायंगल है, उसके तीन वर्टिसेस दिए होंगे। मान लो ये एक्स वन वाई वन है, इस वर्टिसेस को मान लो एक्स टू वाई टू है और इसको मान लो एक्स थ्री वाई थ्री है। ठीक है, अब हमें निकालना है एरिया ऑफ ए ट्रायंगल। तो आपने उसके लिए क्या फॉर्मूला याद रखना है, आपने लिखना है वन बाई टू, डिटर्मिनेंट बनाना है यहाँ पे। सबसे पहले एक्स वन वाई वन यहाँ लिखना है, ठीक है, फिर next x two y two यहाँ लिखना है और next x three y three यहाँ लिखना है। अब बचा थर्ड कॉलम, थर्ड कॉलम में आपने वन वन लिख देना है और इसको एक्सपैंड करोगे इसका आंसर आ जाएगा। ये होता है एरिया ऑफ ए ट्रायंगल का फॉर्मूला। इसके बाद नेक्स्ट एक रिमार्क याद रखना, if area of triangle equal to zero, अगर एरिया ऑफ ट्रायंगल जीरो हो जाए देन पॉइंट्स जो होते हैं वो कोलिनियर हो जाते हैं। कोलिनियर मतलब वो एक ही लाइन पे लाई कर रहे हैं तीनों, then points are collinear. Collinear का मतलब हो गया एक ही लाइन पे तीनों पॉइंट लाई कर रहे हैं। इस टॉपिक पे हम पूरी एक्सरसाइज करेंगे, एक्सरसाइज 5.3। नेक्स्ट टॉपिक आता है इसमें equation of a line passing through two given points. मान लो हमारे पास दो पॉइंट दिए हुए हैं, एक पॉइंट है A x one y one और दूसरा पॉइंट है B x two y two. ठीक है, ये दो पॉइंट हमारे पास गिवन है। तो हमने क्या करना है इसमें, तीसरा पॉइंट खुद से सेलेक्ट करना है। सपोज वो मान लो पी है, पी एक्स वाई हमने खुद से एक पॉइंट ले लिया और ये जो पॉइंट होगा ये इसी लाइन पे होगा, B any point on the line joining A and B. ठीक है, तीसरा पॉइंट हमने खुद मान लेना है और ये तीनों पॉइंट किस पे होंगे, लाइन पे होंगे, तो हम मान लेंगे ये तीनों कोलिनियर है। एक लाइन पे तीन पॉइंट हो तो वो कोलिनियर हो जाते हैं ना। Then points P X Y, A x one y one और B x two y two are collinear. Collinear का क्या मतलब हो गया, area of triangle equal to zero, यही हुआ ना। फिर हमने क्या करना है, एरिया ऑफ ट्राइंगल का फॉर्मूला लगा देना है, वन बाई टू डिटर्मिनेंट बनाना है। देखो सबसे पहला पॉइंट क्या है, पहला कोई भी लिख सकते हो, मान लो पहले पी लिखते हैं, पी लिख लिया एक्स वाई, फिर next x one y one, फिर next x two y two, और यहाँ पे zero, one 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 equal to zero, और आपने इसको सॉल्व करना है, इक्वेशन आ जाएगी। जब इस पे एग्जाम्पल्स करेंगे तो क्लियर हो जाएगा आपको।
Exercise 5.3, find the area of triangle with vertices at the point. हमें एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना है और फर्स्ट पार्ट के वर्टिसेस ये दिए हुए हैं, तो हम सबसे पहले फर्स्ट पार्ट करेंगे। देखो कैसे करेंगे। आपने लिखना है एरिया ऑफ ट्रायंगल, यहाँ पे लिखना है वन बाई टू, डिटर्मिनेंट बनाना है। सबसे पहले आपको पहला वाला पॉइंट लिखना है थ्री एट, यहाँ लिखा, फिर minus four two, next point five minus one, और यहाँ पे वन वन वन, ठीक है। अब क्या करना है, इसको एक्सपैंड कर दो। एक्सपैंड मतलब जैसे आप फर्स्ट एक्सरसाइज में एक्सपैंड नहीं करते थे वैसे कर देना है। सबसे पहले लिखना है थ्री, यहाँ पे प्लस माइनस प्लस थ्री, ये और ये छोड़ दो, ये और ये टू, बीच में माइनस होता है तो two plus one, next minus eight, eight के सामने कॉलम और रो छोड़ दो, माइनस फोर माइनस फाइव, और लास्ट वन, ये और ये फोर माइनस टेन, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू और माइनस सिक्स, कितना हो गया ये सेवेंटी टू माइनस सिक्स। यहाँ ठीक करना, ये थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है और ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब ये बनेगा सेवेंटी, इसको आप सॉल्व करोगे तो बनेगा seventy five by two square units. Square units लिखना ज़रूरी है, ये इसका यूनिट होता है, ठीक है। अब आ जाओ सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट में ये तीन पॉइंट्स दिए हुए हैं, हमें निकालना है एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो बनाओ इसमें भी फॉर्मूला वन बाई टू डिटर्मिनेंट। सबसे पहले देखो आपने क्या लिखना है, टू सेवन, यहाँ लिखना है टू सेवन, फिर नेक्स्ट वन वन और नेक्स्ट टेन एट, और यहाँ लिख दो वन वन वन, ठीक है। अब इसको एक्सपैंड करो, ये बनेगा वन बाई टू टू, यहाँ प्लस माइनस प्लस, टू के सामने कॉलम और रो छोड़ दो, one minus eight, next minus seven, minus seven के सामने ये और ये, वन माइनस टेन और लास्ट में प्लस वन, ये और ये, एट माइनस टेन, तो ये हो जाएगा ये माइनस सेवन और इंटू टू माइनस फोर्टीन, ये बनेगा नाइन, नाइन सेवन ज़ा sixty three plus sixty three minus two, तो सिक्सटी थ्री में से ये कितने बचेंगे सिक्सटी वन, सिक्सटी वन में से फोर्टीन के forty seven by two, forty seven by two square units, ठीक है। इसी तरह थर्ड पार्ट आ जाओ, वो बनेगा एरिया ऑफ ट्रायंगल, लगाओ इसमें भी फॉर्मूला वन बाई टू, पहला पॉइंट है minus one minus eight, next minus two minus three और लास्ट थ्री टू। अब आप इसको भी एक्सपैंड कर दो, वन बाई टू, यहाँ पे plus minus plus, plus minus minus हो जाएगा, ये और ये गया, ये बनेगा minus three minus two minus five, फिर ये माइनस माइनस प्लस एट, ये और ये minus two minus three minus five और लास्ट में plus one, minus four, plus nine, ये हो जाएगा फाइव माइनस फोर्टी और फाइव, तो ये कितना आ जाएगा, ये बनेगा थर्टीन, ये आ जाएगा माइनस थर्टी बाई टू, तो हो गया माइनस फिफ्टीन। अब देखो एरिया कभी नेगेटिव नहीं होता, तो आपने क्या करना है, यहाँ पे मोड डाल के पॉजिटिव कर देना है, फिफ्टीन स्क्वायर यूनिट्स। याद रखो एरिया कभी नेगेटिव। फोर्थ पार्ट के ना पॉइंट्स मैंने गलत लिखे हैं, इसको ठीक करना। फोर्थ पार्ट के पॉइंट्स हैं जीरो जीरो सिक्स जीरो और फोर थ्री, ठीक है। तो मैं फोर्थ पार्ट यहाँ पे ही कर रहा हूँ। एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना है हमें, फॉर्मूला क्या बनेगा वन बाई टू। सबसे पहले पहला पॉइंट है zero zero, next six zero, next four three और यहाँ पे वन वन वन। अब आपने क्या करना है, इसको एक्सपैंड कर देना है। देखो यहाँ पे लिखना है वन, ये कॉलम और ये रो छोड़ दो, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, एटीन माइनस जीरो, बाकी जीरो जीरो वाले नहीं लिखे मैंने, ठीक है। तो सॉल्व कर लेना, नाइन स्क्वायर यूनिट्स आ जाएगा। एटीन को टू से डिवाइड करोगे नाइन स्क्वायर यूनिट्स। ये हो गया हमारा question number one complete. Question number two है using determinant show that the following points are collinear. देखो कोलिनियर के लिए मैंने अभी बताया कि हमें एरिया ऑफ ट्रायंगल को क्या बताना पड़ेगा, जीरो। अगर आंसर जीरो आ गया तो पॉइंट्स कोलिनियर हो जाएंगे। तो फर्स्ट पार्ट में देखो क्या करना है, एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना है वन बाई टू। देखो सबसे पहला पॉइंट लिखना है five five, next minus five one, next ten seven. अब इसका आंसर ना जीरो आना चाहिए, तो देखते हैं आता है जीरो या नहीं। यहाँ पे plus minus plus five, five के सामने ये और ये छोड़ दो, one minus seven, next minus five, ये कॉलम और ये रो छोड़ दो, माइनस फाइव माइनस टेन और लास्ट में प्लस वन, ये और ये छोड़ दो, minus thirty five minus ten. ये देखो क्या बनेगा, ये बनेगा six minus six minus six into five minus thirty, ये बनेगा minus fifteen, minus fifteen into five, माइनस फिफ्टीन इंटू फाइव कितना होता है, माइनस सेवेंटी फाइव है ना, और ये बने नहीं प्लस सेवेंटी फाइव, और ये बनेगा माइनस फोर्टी फाइव। आप चेक करो, देखो आंसर ज़ीरो आ रहा है। ये बनेगा forty, forty five minus forty five, ये हो गया ज़ीरो। तो हेंस पॉइंट्स आर कोलिनियर। अब हम क्या करेंगे, इसी तरह सेकंड पॉइंट, अ, सेकंड पार्ट करेंगे। अब मैं जल्दी जल्दी निकालूंगा, ठीक है। एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला बनेगा वन बाई टू, पहला पॉइंट है one minus one two one four five, और यहाँ पे वन वन वन। करो एक्सपैंड इसको, वन ये और ये गया, one minus five minus four plus minus plus, ये प्लस वन हो जाएगा, ये और ये two minus four minus two plus one, ten minus four six, तो ये हो जाएगा minus four minus two plus six, देखो ये भी ज़ीरो हो गया। तो लिख लेना हेंस पॉइंट्स आर कोलिनियर। अब आ जाओ थर्ड पार्ट पे। थर्ड पार्ट दिया है, एरिया ऑफ ट्रायंगल दिया हुआ है one by two three minus two, third part के पॉइंट्स लिख रहा हूँ, ठीक है, eight eight five two one one one. करो इसको भी expand, plus minus plus three, ये बनेगा एट माइनस टू सिक्स, ये प्लस टू, ये और ये गया eight minus five three plus one, sixteen minus forty, sixteen minus forty कितना होता है, माइनस ट्वेंटी फोर। देखो सिक्स थ्री ज़ा eighteen, eighteen plus six twenty four, twenty four minus twenty four zero, तो hence points are collinear. Last area of triangle, पहला पॉइंट दिया हुआ है two three minus one minus two five eight, और यहाँ पे वन वन वन, इसको भी एक्सपैंड कर ले करो, ये बनेगा two minus two minus eight minus ten minus three minus one minus five, और लास्ट में वन माइनस एट प्लस टेन, ये बनेगा minus eighteen, six plus eighteen five three ज़ा सिक्स, ये ट्वेंटी बन रहा है, प्लस एटीन और प्लस टू, देखो ज़ीरो आ गया। तो लिख लेना हेंस पॉइंट्स आर कोलिनियर। ये होगी हमारा question number two complete. Question number three है हमारे पास, if the points A zero, zero B and one one are collinear, prove that A plus B equal to A B. तो देखो तीन पॉइंट्स कोलिनियर दिए हुए हैं। कोलिनियर का मतलब होता है area of triangle equal to zero, और हमें प्रूव करना है ए प्लस बी किसके बराबर होना चाहिए, ए बी के। तो लगाओ फॉर्मूला इसका, वन बाई टू, सबसे पहले पॉइंट लिखो A zero, next zero B, फिर नेक्स्ट वन वन, और यहाँ पे लिख दो one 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 equal to zero. ये टू जो है ना वो इधर भेज दो, तो ये जाके हो जाएगा ज़ीरो इंटू टू। अब आप इसको एक्सपैंड कर दो, A plus minus plus A, इसको और इसको छोड़ दो, ये बनेगा बी माइनस वन, ये ज़ीरो है, ज़ीरो लिखने की ज़रूरत नहीं है तो ज़ीरो ही हो जाएगा, प्लस वन, ये और ये छोड़ दो, ये बनेगा ज़ीरो माइनस बी। तो इसको सॉल्व करो, ये मल्टीप्लाई करो ए बी माइनस ए और यहाँ बचेगा minus B, A plus B को उधर ले जाओ, ये बनेगा ए, ए और बी को दोनों उस तरफ ले गए तो प्रूफ हो गया A plus B equal to A B. ये देखो, ये हमारी एग्जाम्पल, अ, क्वेश्चन नंबर थ्री का प्रूफ हो गया। अब इसके बाद आ जाओ क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो क्या है, using determinants prove that the points this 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 are collinear if A B dash equal to A dash B. देखो दो तरीके हैं आपके पास, या तो आप प्रूफ करो कि ये गिवन है कि ये तीनों पॉइंट्स कोलिनियर है और ये प्रूफ कर दो, या ये गिवन ले लो ये प्रूफ कर दो, जो आपको ठीक लगे, दोनों में से कोई भी कर सकते हो। तो मैं पता क्या करूंगा, मैं मान के चलूंगा ये तीनों पॉइंट्स कोलिनियर है और ये प्रूफ करूंगा। तो given A B A dash B dash A minus A dash B minus B dash are collinear, ठीक है। तो हमें प्रूफ क्या करना है, हमें प्रूफ करना है A B dash equal to A dash B. तो फिर से लगाओ, एरिया ऑफ ट्राइंगल जीरो हो जाएगा, कोलिनियर है, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्मूला लगाओ वन बाई टू, पहला पॉइंट क्या है A B, next A dash B dash और next A minus A dash B minus B dash one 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 equal to zero, ठीक है। ये टू इधर ले आना, अब इसको एक्सपैंड करो, ए ये और ये क्या, इसको इससे बी डैश माइनस माइनस इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा तो बनेगा minus B plus B dash, ठीक है। फिर minus A minus B plus minus plus, ये और ये क्या, ये बनेगा ए डैश माइनस इससे भी और इससे भी minus A plus A dash, और लास्ट में वन, ये और ये क्या, इसको इससे multiply A dash B minus A dash B dash, बीच में माइनस, इसको इससे मल्टीप्लाई ए बी डैश और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा A dash B dash equal to zero, ये और ये कैंसिल।
इसको इससे मल्टीप्लाई ए बी डैश, इसको ना टू टाइम्स कर दो, ये डबल हो जाएंगे, है ना, क्योंकि ये सेम है, तो ये बनेगा इस, ये टू ए बी डैश, ये डबल कर दिया मैंने, इसको इससे मल्टीप्लाई माइनस ए बी। इसी तरह ये भी देखो क्या होगा, डबल हो जाएंगे, तो इसको लिखो माइनस, ये टू हो जाएंगे, टू बी ए डैश और प्लस ए बी, यहाँ बचेगा A dash B minus A B dash equal to zero. ये और ये कैंसिल। अब यहाँ पे देखो ये और ये, ये दोनों सेम है, तो ये बनेगा ए बी डैश, फिर ये और ये, ये दोनों सेम है, तो ये बनेगा minus, uh, A dash B equal to zero. इसको इधर ले आओ और देखो प्रूफ हो गया, ये हो गया हमारे, यही प्रूफ करना था, ये हमारे एग्जाम्पल फोर, अ, क्वेश्चन नंबर फोर का प्रूफ हो गया। अब इसी तरह आ जाओ एग्जाम, अ, क्वेश्चन नंबर फाइव पे, देखो क्या कहता है, find the value of lambda so that the points this this are collinear. अब ये तीन पॉइंट्स दिए हैं और तीनों कोलिनियर है, हमें लैम्डा निकालना है, तो मतलब एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाएगा, जीरो। लगाओ इसका फॉर्मूला, पहला पॉइंट है वन माइनस फाइव, नेक्स्ट है माइनस फोर फाइव और next lambda seven, one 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 equal to zero. ये टू इधर फेंक, जीरो के पास फेंक दो तो ये जीरो ही हो जाएगा। अब एक्सपैंड करो, वन ये और ये गया, फाइव माइनस सेवन, यहाँ पे प्लस माइनस प्लस, तो ये प्लस फाइव हो जाएगा, minus minus plus, plus five, इसको इसको छोड़ो, माइनस फोर माइनस लैम्डा और लास्ट में plus one minus twenty eight minus five lambda, है ना। यहाँ पे जगह नहीं थी इसलिए मैंने ऊपर लिख दिया। अब ये बनेगा minus two minus twenty minus five lambda minus twenty eight minus five lambda equal to zero. ये मिला के बनेगा माइनस टेन लैम्डा, ये मिला के तीनों बनेंगे माइनस फिफ्टी, फिफ्टी को उधर ले जाओ, minus ten lambda equal to fifty, ये इससे कटेगा फाइव, माइनस उधर जाएगा तो लैम्डा आ गया माइनस फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर है minus five. Question number six है हमारे पास, find the value of x if the area of triangle is thirty five square centimetre with vertices this this this. हमें निकालना है एक्स और एरिया ऑफ ट्राइंगल दिया हुआ है। देखो एरिया ऑफ ट्राइंगल दिया हुआ है थर्टी फाइव स्क्वायर यूनिट्स, लगाओ इसका फॉर्मूला। पहला point x four, next point two minus six, next five four, one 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 thirty five. इस टू को इधर ले आना, ठीक है, सेवेंटी हो जाएगा। ये बनेगा एक्स ये बनेगा minus six minus four minus ten, next minus four, ये और ये गया two minus five minus three और last plus one, eight plus thirty, eight plus thirty होगा ना, वो गया थर्टी एट। और यहाँ पे ना आपको मॉड रख देना है, क्या रख देना है, मॉड। देखो मॉड इसलिए रखते हैं क्योंकि एरिया, जो एरिया ऑफ ट्राइंगल है ना, हमेशा पॉजिटिव आना चाहिए। अगर जैसे नेगेटिव आ जाए तो आप उसको पॉजिटिव कर देते हो, इसलिए मैंने यहाँ पे मॉड रख दिया, ठीक है। अब मॉड जब हटाओगे ना, जब ये मॉड हटता है, अगर आपके पास ऐसा हो mod of x equal to y, mod हटाने के लिए क्या करना होता है, दूसरी तरफ आपको प्लस माइनस प्लस माइनस लगा देना होता है। तो यहाँ पे भी यही करो, तो ये हो जाएगा minus ten x plus twelve plus thirty eight, और ये जो मॉड है ये उस तरफ लगा दो प्लस माइनस सेवेंटी, ठीक है। तो ये बनेगा फिफ्टी। अब यहाँ पे देखो एक मैं प्लस का ले रहा हूँ और एक माइनस का ले रहा हूँ, ठीक है। ये सेवेंटी में से फिफ्टी गए ट्वेंटी, तो x आ जाएगा माइनस, ये प्लस हो गया, x आ जाएगा माइनस टू। देखो टेन इससे कटेगा और माइनस उधर चला गया, ये फिफ्टी उधर जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी, ये और ये कैंसिल, और ये और ये कैंसिल, x आ जाएगा ट्वेल्व, ये कैंसिल नहीं हुआ, x आ गया ट्वेल्व, तो x की एक वैल्यू आई ट्वेल्व और एक आई माइनस टू। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है using determinants find the area of the triangle whose vertices are this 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 are the given points collinear. हमें इसका एरिया निकालना है और देखना है कि ये पॉइंट्स कोलिनियर आते हैं या नहीं। तो सबसे पहले area of triangle one by two, यहाँ लिखो वन फोर टू थ्री और माइनस फाइव माइनस थ्री, यहाँ पे वन वन वन, करो इसको एक्सपैंड वन, ये और ये क्या, ये बनेगा three plus three six minus four plus minus plus, ये और ये टू प्लस फाइव, बीच में माइनस होता है इसलिए प्लस लिख रहा हूँ, प्लस वन, ये और ये माइनस सिक्स प्लस फिफ्टीन, तो ये बनेगा six twenty eight minus twenty eight और ये बनेगा नाइन। तो ये कितना आ गया, माइनस थर्टी फोर में से नाइन गए, माइनस थर्टी फोर में से नाइन गए, ये बचेगा ट्वेंटी सिक्स, है ना, माइनस ट्वेंटी सिक्स। लेकिन आंसर ना गलत आ रहा है, एक बार चेक करो फिर से। थ्री प्लस थ्री सिक्स, ये तो ठीक था, minus four, two plus five seven, seven four ज़ा ट्वेंटी एट, ये भी ठीक था, minus six plus fifteen plus nine, ये भी ठीक था। फिर गड़बड़ क्या आ रही है, एक बार ना पॉइंट चेक कर लेते हैं। पहला पॉइंट था वन फोर, कहाँ गया, क्वेश्चन नंबर सिक्स सेवन है ये, सेवन का one four two three minus five minus three, ठीक तो है, one three plus three six minus four two plus five, हाँ ये भी ठीक है, one minus six plus fifteen, तो ये बना six, six minus twenty eight plus nine minus thirty four plus nine, minus thirty four plus nine होता है। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ इसको। यहाँ पे गलती पता है मैं क्या कर रहा हूँ, ये ना सिक्स है प्लस सिक्स है, तो ये बनेगा, अब आ जाएगा फिफ्टीन में से, हाँ माइनस थर्टीन बाई टू आया। अब देखो एरिया कभी नेगेटिव नहीं होता, तो आपने मॉड रख देना है, क्या रख देना है, मॉड, तो ये बन जाएगा thirteen by two square units. अब इसने पूछा था are the given points are collinear, तो आपने लिखना है no the given points are not, given points are not collinear, लिख लेना इतना, ठीक है। अब आ जाओ एग्जाम्पल, अ, क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट देखो क्या कहता है, using determinants find the area of triangle with vertices this this this. ये तो सिंपल ही है, एरिया ऑफ ट्राइंगल निकालना है। तो पहला पॉइंट है माइनस थ्री फाइव, यहाँ लिखो three minus six seven two, ठीक है, और यहाँ पे लिख दो वन वन वन। अब आपने क्या करना है, इसको एक्सपैंड कर दो, प्लस माइनस प्लस, ठीक है। पहला क्या आएगा माइनस थ्री, ये और ये क्या, ये बनेगा minus six minus two minus five three minus seven minus four plus one six three two ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस फोर्टी टू, ये बनेगा eight twenty four plus twenty plus forty eight, तो ये कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा नाइन्टी टू। तो नाइन्टी टू को टू से डिवाइड करोगे फोर्टी सिक्स स्क्वायर यूनिट्स। ये हो गया हमारा question number eight complete. Question number nine है हमारे पास, using determinants find the value of k so that these points are may be collinear. हमें के निकालना है और हमारे पास ये तीनों पॉइंट्स कोलिनियर दिए हुए हैं। कोलिनियर का मतलब हो गया area of triangle equal to zero. तो लगाओ फॉर्मूला, पहला पॉइंट लिखो k two minus two k, next minus k plus one two k, और last minus four minus k six minus two k, और यहाँ पे one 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 equal to zero. ये टू उधर फेंक देना। अब इसको एक्सपैंड करो, plus minus plus k ये और ये क्या, ये बनेगा two k minus six plus two k, minus दोनों से मल्टीप्लाई हो गया, फिर माइनस टू माइनस टू के, ये और ये, इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे, ये बनेगा माइनस सिक्स के माइ, प्लस टू के, वन को करेंगे, एक से इसको इससे किया, ये टू के स्क्वायर आएगा, प्लस सिक्स माइनस टू के, अब बीच में इनके माइनस होगा, ठीक है, ध्यान रखना, इसको इससे, ये हो जाएगा माइनस एट के और माइनस पहले का है तो प्लस के, और ये बनेगा माइनस टू के और बीच में माइनस है तो प्लस टू के स्क्वायर। नेक्स्ट वन, एक सेकेंड मैंने गलत कर दिया ना, इसमें ये और ये आना था, यहाँ पे ना थोड़ा चेंज कर लेना, ये मैंने ना इसको और इसको मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहाँ पे पहले प्लस वन लिख लेना, ठीक है। तो पहले मैंने ये वाला कर दिया एक्सपैंड, फिर ये वाला कर दिया, अब ये वाला करने जा रहा हूँ, तो यहाँ बनेगा माइनस टू माइनस टू के, ये और ये गया, अब इसको इससे, इसको इससे, माइनस के प्लस वन, इसको इससे, बीच में माइनस होता है तो प्लस फोर प्लस के। देखो मैं आपको दोबारा समझा देता हूँ क्या किया मैंने, पहले मैंने ये वाला एक्सपैंड किया, फिर मैंने ये वाला कर दिया और बाद में ये वाला किया, ठीक है। तो ये बनेगा फोर के माइनस सिक्स और के से मल्टीप्लाई कर दो, फोर के स्क्वायर माइनस सिक्स के, फिर यहाँ पर टू के स्क्वायर टू के स्क्वायर फोर के स्क्वायर, ये और ये टेन के, और लास्ट और ये भी है टेन के सिक्सटीन के, और लास्ट बचा कौन सा, आ, सिर्फ सिक्स बचा ना, हाँ। फिर यहाँ पर भी ये सॉल्व करके क्या आएगा, ये के और के कैंसिल, यहाँ बचा फाइव, फाइव से मल्टीप्लाई करो इसको, minus ten minus minus plus ten k equal to zero, four k square plus four k square eight k square, फिर के वाला ये, ये और ये, ये ट्वेंटी टू में से टेन के माइनस, माइनस ट्वेल्व के, और लास्ट बचा सिक्स माइनस टेन फोर, ठीक है। अब क्या करो, इन दोनों, इन तीनों में फोर कॉमन है, फोर कॉमन निकाल लो, यहाँ बचेगा टू के स्क्वायर माइनस थ्री के माइनस वन, इसको उधर फेंक दो फोर को, और यहाँ पे मैं इसकी मिडिल टर्म तोड़ूँगा अब, ठीक है। ये बनेगा टू के स्क्वायर माइनस थ्री के माइनस वन, अब इसकी मिडिल टर्म तोड़ते हैं, ये बनेगा माइनस टू के माइनस के माइनस वन, ये ना प्लस वन होना चाहिए ना, इसमें ना एक छोटी सी मेरे से गलती हो गई है, जब हमने इसको इससे मल्टीप्लाई किया था ना, ये प्लस एट के आना था, तो ये ठीक करना। ये देखो सिक्स के, टू के और एट के तो कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ से ना के वाले हटा दो, ये जो के वाले लिखे थे ना हमने सिक्सटीन के, ये नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बचेगा, टेन के में से सिक्स के के, ये फोर के आएगा, फोर के, और यहाँ पे भी बचेगा प्लस के, यहाँ बचेगा प्लस के, प्लस के। अब ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा टू के कॉमन, के प्लस वन, और यहाँ पे माइनस कॉमन, के प्लस वन। तो ये बनेगा टू के माइनस वन इंटू के प्लस वन, तो के आ जाएगा वन बाई टू और एक आ जाएगा के माइनस वन। ये हो गया हमारा exam, uh, question number nine complete. Question number ten है, if the points this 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 are collinear find x. अब ये तीन पॉइंट्स कोलिनियर दिए हुए हैं तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाएगा, जीरो। और लगाओ इसका formula one by two x minus two five two, हमें एक्स निकालना है, ठीक है, eight eight one one equal to zero. ये टू जीरो की तरफ फेंक दो तो ये बनेगा एक्स, ये और ये गया, ये बनेगा टू माइनस एट, यहाँ पे plus minus plus plus two, ये और ये five minus eight minus three plus one, forty minus sixteen twenty four. तो ये हो जाएगा minus six x minus six plus twenty four. तो ये कितना बचेगा, minus six x plus eighteen, eighteen को उधर ले जाओ, minus six x equal to minus eighteen, ये इससे कैंसिल होके एक्स आ जाएगा थ्री। तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर आ गया थ्री। अब इसी तरह क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आ जाओ। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, तीन पॉइंट्स दिए हुए हैं, कोलिनियर है, एक्स निकालना है, सेम क्वेश्चन है। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल दिया हुआ है इक्वल टू जीरो क्योंकि पॉइंट्स कोलिनियर है। तो यहाँ लिखो three minus two x two eight eight one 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 equal to zero. Two को उधर फेंक दो और इसको एक्सपैंड कर दो, three two minus eight minus six plus two plus minus plus minus minus plus हो गया, x minus eight plus one eight x minus sixteen equal to zero. करो सॉल्व इसको, ये बनेगा minus eighteen plus two x minus sixteen plus eight x minus sixteen. अब देखो एट एक्स और टू एक्स बनेगा टेन एक्स, ठीक है, ये बनेगा थर्टी टू फिफ्टी, फिफ्टी को उधर ले जाओ, ten x equal to fifty, x equal to five. ये आ गया हमारे क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारे पास, using determinants find the equation of the line joining the point A दिया हुआ है, ये दो पॉइंट दिए हुए हैं और इसमें भी दो पॉइंट दिए हुए हैं। अब देखो इक्वेशन निकालने के लिए मैंने आपको स्टार्टिंग में टॉपिक पढ़ाया था, अगर दो पॉइंट दिए हैं तो तीसरा हमने लेट करना है। लेट एक्स वाई वन टू और थ्री सिक्स, हमने ये तीनों एक ही लाइन पे लाई करेंगे इसलिए ये कोलिनियर हो जाएंगे। तो इसका मतलब एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाएगा, इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ पे फॉर्मूला लगाओ, X Y one two three six one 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 equal to zero. ये टू इधर फेंक दो, एक्सपैंड करो इसको, two minus six minus four minus y one minus three plus one six minus twelve six minus six, ये बना माइनस फोर एक्स, ये बनेगा minus two y plus two y और ये ज़ीरो हो जाएगा। फोर एक्स को उधर ले जाओ, two y equal to four x, y equal to two x. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के फर्स्ट पार्ट का आंसर आ गया y equal to two x. अब आ जाओ सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट में आपको क्या करना है, एक लेना है एक्स वाई थ्री वन और नाइन थ्री और इनको मान लेना ये कोलिनियर है, आर कोलिनियर। तो फिर सेम वही एरिया ऑफ ट्राइंगल जीरो हो जाएगा, one by two x y three one nine three one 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 equal to zero. करो इसको भी एक्सपैंड, टू उधर फेंक दो, one minus three minus two minus y three minus nine minus six plus one nine minus nine zero. तो ये बनेगा minus two x equal to ये सिक्स वाई हो जाएगा, टू एक्स को उधर ले जाओ तो six y equal to two x, ये कटेगा x equal to three y. तो सेकेंड पार्ट का आंसर आ गया x equal to three y. अब आ जाओ लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखो क्या कहता है, के निकालना है, एरिया ऑफ ट्रायंगल फोर दिया हुआ है और तीन पॉइंट्स दिए हुए हैं। तो देखो area of triangle equal to four, formula लगाओ one by two K zero four zero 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 two one one one. अब आपने क्या करना है, ये टू इधर ले आना है, ये एट हो जाएगा और यहाँ पे मॉड रखना है, ठीक है। अब एक्सपैंड करो, देखो एक्सपैंड मैं यहाँ से करूँगा इस वाले कॉलम से, यहाँ पे दो जीरो हैं तो यहाँ पे minus plus minus minus two, ये और ये छोड़ दो, के माइनस फोर, अब मैंने आपको बताया जब दूसरी तरफ मॉड जाए तो क्या हो जाता है, प्लस माइनस हो जाता है। तो ये बनेगा minus two K plus eight equal to plus minus eight. अब एक प्लस का लो और एक माइनस का, पहले माइनस एट लिया फिर प्लस एट लिया, ठीक है। ये इधर जाएगा, ये बनेगा sixteen, minus two K equal to minus sixteen, K हो जाएगा एट, और यहाँ से eight eight cancel, minus two K equal to zero, K equal to zero. तो एक आ गया ज़ीरो और एक आ गया एट। इसी तरह सेकंड पार्ट भी करेंगे। सेकंड पार्ट में देखो क्या करेंगे, एरिया ऑफ ट्राइंगल फिर से क्या हो जाएगा फोर, तो वन बाई टू, यहाँ लिखेंगे minus two zero zero four zero K one one one, two को उधर ले जाओ, ये एट हो जाएगा, यहाँ पे रखो मॉड माइनस टू, ये और ये गया फोर माइनस के, बाकी तो आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं, इक्वल टू एट। मॉड उधर जाएगा तो ये वापस वही हो जाएगा minus eight minus two K equal to plus minus eight. अब सॉल्व कर लेना, इसमें भी के ज़ीरो और एट आ जाएगा। ये होगी हमारी एक्सरसाइज कंप्लीट।